सवाल ये है कि हैदराबाद के इंद्री विश्विध्याले के दलित छात्र रोहित विमुला ने खुद कुशी क्यों की? वो कैसे हालात थे? कौन से हालात थे? जिनकी वज़े से रोहित परिशान था? पूरा घटना करम क्या था? वो समझने की ज़रूरत है देखिए पिएच्डी चात्र रोहित विमुला हैदराबाद विश्विध्याले के आमबेटकर चात्र संगठन से जड़ा हुआ था अगस्त के महीने में संगठन ने 1993 ब्लास्ट के आरोपी आकूब मेमन को फांसी दिये जाने का विरोध किया जिस पर बीजेपी से जड़े चात्र संगठन एबी वीपी ने अपत्ती जताई इसी दोरान एबी वीपी ने विश्विध्याले में मुजफर नगर दंगों से जड़े फिर्म दिखाये जाने का विरोध किया जिस पर आमबेटका च्छातर संग ने ABVP के खिलाफ कैमपस में प्रदर्शन किया इसके जवाब में ABVP के अध्यक्ष सुशील कुमार ने 3 अगस्त 2015 को फेस्बुक पर एक कॉमेंट में आमबेटका च्छातर संगठन के लोगों को घुंडा कहा इस से घुसाय अमबेटका च्छातर संगठन के लोगों ने सुशील कुमार पर माफी मांगने का दबाव डाला अमबेटका च्छातर संगठन के च्छातरों के मताबिक ABVP के अध्यक सुशील कुमार ने बाद में माफी मांग ली और बात वाख खत्म हो गई लेकिन सुशील कुमार ने बाद में आरोप लगाया कि अमबेटका च्छातर संगठन के च्छातरों ने उसके साथ कमरे में आकर मारपीट की रोहित विमुला उन पांच चात्रों में शामिल थे जिन पर मारपीट का आरोप लगा और जिने बाद में सस्पेंट किया गया ABVP ने इस कथित मारपीट के खिलाफ पुलिस में शिकायद भी की वहीं आरोपों की जाँच के लिए 5 अगस्त को चीफ प्रॉक्टर की अध्यक्षता में एक जाँच कमिटी बनाई गई इस कमिटी को अपनी जाँच में पिटाई कि कोई पुखता सुबूत तो नहीं मिले लेकिन ABVP अध्यक सुशील कुमार के शिकायत के आधार पर रोहित समेत आमबेटकर चातर संगठन के 5 चात्रों को दोशी माना गया लेकिन आमबेटकर चातर संगठन के विरोध के बाद चातरों पर कोई कारवाई नहीं की गई और दूसरी जाँच कमिटी बनाई गई इस बीच ABVP ने सिकंधराबाद से सांसद और केंद्री मंतरी बंडारू दूत्यत्रे से इस मामले में दखल देने की अपील की इसके जबाब में दत्तरे ने केंद्री मानफ संसादन विकास मंतराले को खत लिखकर हैदराबाद विश्वद्याले प्रशासन से इस मामले में कारवाई करने के लिए दबाव बनाने को कहा दतत्रे ने इस चिठ्थी में हैदराबाद विश्विद्याले को जातिवादी चरमपंती और राष्ट विरोधी राजनीती का गढ़ बताया दत्ता त्रे की चिठी के बाद से मानव संसादन मंत्राले की तरफ से विश्विद्याले को इस मामले में कारवाई के लिए चार चिठीया लिखी गई ABP News के पास ये चारों चिठीया मौजूद है 24 सितंबर को लिखी पहली चिठी में सबजक के तौर पर ABVP अध्यक सुशील कुमार पर हमले की बात लिखी गई है इसके बाद से 6 एक्टूबर, 20 एक्टूबर और 19 दवंबर को लिखी चिठीयों में लगातार विश्विद्याले से इस मामले में कारवाई के बारे में पूछा गया माना जा रहा है कि इसके बाद ही विश्विद्याले प्रशासन एक बार फिर हरकत में आया और पुरानी जाँच के आधार पर 17 दिसंबर को रोहित समेत 5 चात्रों को निलंबित करने का फरमान जारी कर दिया गया इस समय तक विश्विद्याले के उपकुलपती बदल चुके थे आमबेटका च्छात्र संगठन ने पांचो च्छात्रों के निलंबन के खिलाफ हाई कोट में अपील की जाँच जनवरी को विश्विद्याले ने साफ किया कि च्छात्रों के निलंबन का मतलब ये है कि वो च्छात्रावास में नहीं रह सकते और किसी राजनीती गतवेदी में भाग नहीं ले सकते लेकिन उनकी पढ़ाई पर किसी तरह की रोक नहीं लगी थी आमबेटका च्छात्र संगठन के मताबिक रोहित और उसके चार साथियों पर एबी वीपी अद्यक सुशील कुमार की पिटाई का आरोप घलत है इसलिए निलंबन की कारवाई के विरोध में पांचों चात्र धरने पर बैठे थे जिस दिन रोहित ने आत्म हत्या की उस दिन भी आमबेटका चात्र संगठन के चात्र आगे की रन नीती पर चर्चा कर रहे थे लेकिन रोहित अचानक बीच में उठकर चला गया जिसके बाद उसका शव एक पंखे से लटका हुआ पाया गया